मुझे आश्चर्य नहीं है कि जो अमेरिकी बाजारों में 500 पॉइंट की तेजी वो होनी थी, क्योंकि तैंतीस पाँच सौ के आसपास सपोर्ट है, चौंतीस पाँच सॉरी तैंतीस हजार के आसपास हम दो दिन से यही बात कर रहे हैं, तैंतीस हजार के आसपास सपोर्ट है और चौंतीस पाँच सौ के आसपास हल्की फुल्की रुकावट, तो चार सौ पाँच सौ पॉइंट के ऊपर जगह है अभी भी, और नीचे आएगा वापस तैंतीस हजार तीन सौ, तैंतीस हजार दो सौ के आसपास, तो वहां पर खरीदारी आ जाएगी।
हम्म। अच्छा। कर रहे हैं बिल्कुल सर। हम्म। हम्म।
तो ठीक है, डाउ डेढ़ हजार पॉइंट की रेंज में ब्रॉडली वहां ट्रेड कर रहा है, तो उसमें ज्यादा कुछ होना नहीं।
ट्रेड कर
अब अहम क्या है, दो चीजें हैं, एक तो चौदह तारीख की फेड की बैठक, करेक्ट, पंद्रह तारीख को दो बैठक और है आपकी बैंक ऑफ इंग्लैंड और ईसीबी की, तो उनसे तीनों को आधा आधा परसेंट ब्याज दरें बढ़ानी, वो लगभग लगभग अपने को सब पता है, ठीक है।
हम्म। Yes sir.
अब आज रात को आंकड़े आने वाले हैं अमेरिका में महंगाई के, तो वो इंपॉर्टेंट है।
Yes sir.
तो वो आंकड़े अगर थोड़े बेहतर आते हैं, क्या अनुमान क्या बता रहे हैं,
7.7% से घटकर 7.3%
हाँ, अगर वो भी हमारी तरह थोड़े बढ़िया नंबर दे, लेकिन अमेरिका में आंकड़े क्या आ सकते भाई, मैं अनुमान लगाता नहीं, मुझे पता नहीं।
और ज्यादा हो जाए। हाँ। हम्म।
7.3 आएगा, अब, अब क्या होता है 7.3 की जगह 7.5 आ गया तो भी खाया पिया निकाल दे ये लोग, और अगर सात परसेंट आ जाए तो कहना ही क्या, मजा ही आ जाए।
यस, मजा ही आ जाए।
सो I think आज का नंबर देखते तो आज इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये कि जब शाम को साढ़े तीन बजे आप जहां बंद हो रहे हैं तो तीन सवा तीन बजे के बाद आपको अपनी एक बार पोजीशन रिव्यू कर लेनी है कि मुझे ओवरनाइट पोजीशन कितनी रखनी है, किसी भी तरफ, लॉन्ग या शॉर्ट।
हम्म। राइट।
और स्पेशली ध्यान से सुनिएगा, specially option writers, option writers सावधान हो जाए।
हम्म। हम्म।
आज रात अमेरिका में महंगाई के आंकड़े हैं, इसी हफ्ते अमेरिका में पॉलिसी भी है, ये दो बड़ी इवेंट है। उसके पहले ऑप्शंस की वॉलेटिलिटी लोएस्ट लेवल के आसपास है, वहां पे ऑप्शन राइट करना खतरे से खाली नहीं है, स्पेशली ओवरनाइट।
Yes sir. हम्म।
सो ध्यान रखिएगा। और इसका मतलब ये नहीं कि बाहर एकदम चौड़े होके हम तो जो मर्जी आए लेंगे तो इतना कम में ना, क्योंकि बड़ा मुंह किसी भी तरफ आ सकता है इन नंबर्स के दम पर, और वो ड्यू है, not necessary कि हर बार बड़ा मुंह आए इन नंबर्स के दम पर, लेकिन वो ड्यू है क्योंकि जिस तरह से कंसोलिडेशन हुआ है, अब रोज तो बाजार एक छोटे दायरे में रहेंगे नहीं ना, कहीं तो एक तरफ बाहर निकलना है।
जी सर। ड्यू है। हम्म। हम्म।
हमारे बाजार बैंक निफ्टी पे तो क्लियर कट बता चुके हैं ऊपर जाना है, निफ्टी पर अभी मूड बन रहा है कि किधर जाए किधर नहीं जाए।
बिल्कुल। हम्म।
सो सेम सिचुएशन है कि अमेरिकी बाजारों में भी या तो आज रात को ये डेटा आने के बाद हो सकता है चौंतीस पाँच सौ चौंतीस छह सौ पार करने की कोशिश करे, एक और पाँच सौ पॉइंट का मार दो। दूसरा ये हो सकता है कि नहीं वापस से तैंतीस हजार तैंतीस हजार दो सौ की रेंज में ले आए एक दो दिनों में। तो आज और चौदह तारीख की पॉलिसी ये दोनों मिलाकर डिसाइड कर देगी कि अमेरिका को किस तरफ जाना, और ऐसे में वॉलेटिलिटी बढ़ेगी।
क्या होने वाला। हम्म।
एक और चीज नोट करने वाली बात है, मूव जो सौ दो सौ पॉइंट का आता था तीन सौ पॉइंट का डाउन में, अब पांच सौ पॉइंट का आना शुरू हुआ है।
Yes sir.
ये वॉलेटिलिटी बढ़ने के संकेत है।
हमारे बाजारों में कल बड़े दिनों बाद 200 पॉइंट की वॉलेटिलिटी दिखी इंट्राडे में, हमारी भी रेंज थोड़ी सी बढ़ रही है।
हम्म हम्म। यस सर,
सो अब धीमे धीमे वॉलेटिलिटी बढ़ सकती है, इसलिए ओवरनाइट पोजीशन में सावधानी रखनी है, बस इतना ध्यान रखें, अपनी प्लानिंग करके चले। क्लियर है जी।
क्लियर है सर, ठीक है, अंडरस्टूड। थोड़ा अमेरिकी बाजार पर नजर है, वैसे अच्छे मूड है, हमारा भी मूड बढ़िया बना हुआ है। आईपीओस पर भी आपकी राय लूंगा। थोड़ा एक बार एसजीएक्स निफ्टी पर भी नजर डाल दीजिए, अच्छी मूव दिखा रहा है। आज सुबह हमने थोड़ी डाउ फ्यूचर्स में सुस्ती देखी थी, अभी वो भी पॉजिटिव टेरिटरी में आ गया। तो सब तरफ से आप देख रहे हैं संकेत तो बाजार के लिए आपको अच्छे बनते हुए दिख रहे हैं। कल भी हमने रिकवर अच्छा किया था।